सलमान खान अपनी फिल्म कभी ईद कभी दिवाली को लेकर अक्सर चर्चा में बने रहते हैं। ये फिल्म इसी साल उनके जन्मदिन के मौके पर 30 दिसंबर को रिलीज होगी। फिल्म में साउथ एक्ट्रेस पूजा हेगड़े सलमान खान संग इश्क फरमाएंगी। इसके अलावा फिल्म में श्रेयस तलपड़े और अरशद वारसी जैसे एक्टर भी हैं। लेकिन अब लेटेस्ट अपडेट की माने तो इन दोनों ही एक्टर्स का पत्ता इस फिल्म से कट चुका है। इनकी जगह फिल्म में सलमान खान के जीजा आयुष शर्मा और जहीर इकबाल की एंट्री हो गई है। ये दोनों ही एक्टर्स पहले भी फिल्म का हिस्सा थे, लेकिन बाद में अलग हो गए थे क्योंकि उनका रोल बहुत छोटा था। ये दूसरी बार होगा जब सलमान और आयुष शर्मा एक साथ फिल्म में नजर आएंगे। दोनों आखिरी बार फिल्म अंतिम में नजर आए थे। Bollywood हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक सोर्स ने बताया, श्रेयस तलपड़े और अरशद वारसी की जगह सलमान खान ने कभी ईद कभी दिवाली में आयुष शर्मा और जहीर इकबाल को ले लिया है। फरहाद सामजी फिल्म में अब सलमान खान के साथ आयुष शर्मा और जहीर इकबाल उनके भाई बनेंगे। फिल्म में पूजा हेगड़े ने सलमान की प्रेमिका की भूमिका निभाई है। वहीं साउथ सुपरस्टार वेंकटेश एक अहम रोल में भी नजर आएंगे। इससे पहले आयुष फिल्म से बाहर चले गए थे क्योंकि रोल अंतिम जितना बड़ा नहीं था, लेकिन फिर उन्होंने फिर से इसका हिस्सा बनने के लिए उत्सुकता दिखाई। इस फिल्म में Bollywood और साउथ दोनों ही जगह के कलाकार नजर आएंगे। सलमान खान इस फिल्म के अलावा टाइगर थ्री में भी नजर आएंगे। ये फिल्म अगले साल 21 अप्रैल 2023 में रिलीज होगी। फिल्म में शाहरुख खान का कैमियो भी देखने को मिलेगा, इसलिए फैंस को इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार है। इसी प्रकार की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।